Hello students, welcome to my YouTube channel. चलिए नेक्स्ट चैप्टर आज हम स्टार्ट करते हैं, that is about the fourth chapter of plus one biology NCERT। तो हमने प्रीवियस चैप्टर्स में कर लिया है up to the plant kingdom. चलिए अभी हम स्टार्ट करते हैं और इसी का आज आपको एक पीएम के आपके लिए आया है मॉक टेस्ट, वो भी हम करेंगे। तो इस वीडियो को पूरा ध्यान तक देखिएगा एंड तक, तभी आपको क्लियर होगा। तो एनिमल्स जो बेसिकली अगर मैं बात करूँ, एनिमल जो वर्ड है एनिमो से बना है, जिसका मीनिंग है एयर ब्रीदिंग। जो हवा में सांस लेते हैं रहते हैं उसको एनिमल्स का नाम दिया जाता है। तो बेसिक प्लांट जो है उसको हम कैसे कैटेगराइज करेंगे, क्लासिफिकेशन करेंगे, इसमें हम अरेंजमेंट ऑफ सेल के ऊपर बात करते हैं, बॉडी सिमेट्री देखते हैं, nature of coelom, pattern of digestion, circulation, reproductive, ये सारे सिस्टम देखते हैं। चलिए हम सबसे पहले इसका बेसिक्स अगर करें तो लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशंस। तो ऑर्गेनिज्म जो है सेल से लेके ऑर्गेनिज्म तक होते हैं। अगर उसमें कल्ला सिर्फ सेल ही है, दे आर सेलुलर एग्रीगेट, इसको सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन कहेंगे। वो some division of activity occur among the cell, तो सेल के अंदर ही सारी एक्टिविटी करेगी। सो, एक सेल में ही रिप्रोडक्शन होती है, वही एक्सक्रीशन करता है, डाइजेशन करता है, लोकोमोशन करता है, इसलिए उसके ऊपर लोड बढ़ जाता है, उसको कहते हैं डिवीज़न ऑफ लेबर। तो उसके बाद कम्प्लेक्सिटी आ जाती है इसके ऊपर, जो सेल एक इकट्ठा फंक्शन करना शुरू कर देते हैं उसको हम कहते हैं टिश्यू सिस्टम। जब मिलके सेल एक पर्टिकुलर सिस्टम करते हैं उसको टिश्यू कहते हैं। उसके ऊपर चले जाएँ तो ऑर्गन बन जाते हैं, जैसे प्लेटी हेलमेंथिस में, उसके ऊपर चला जाए तो ऑर्गन सिस्टम। सो एनिमल जैसे एनालिडा जिसमें अर्थवॉर्म आता है, आर्थ्रोपोडा में आपके कॉकरोच आता है, मोलस्का में आपका पाइला आता है, इकाइनोडर्मेटा में स्टारफिश आती है, chordates में फिश आते हैं, एम्फीबियन ऑर्गन, इनके ऑर्गन इकट्ठे होते हैं कि पर्टिकुलर सिस्टम फंक्शन करते हैं, तो इसको हम कहते हैं ऑर्गन सिस्टम। सो सेल से लेके टिश्यू, ऑर्गन, ऑर्गन सिस्टम तक ऑर्गेनाइजेशन हो सकती है। The organ system is a different group of animal exhibit various by type of complexity. जैसे डाइजेस्टिव सिस्टम देखें हम, प्लेटी हेलमेंथिस फ्लैटवॉर्म्स को कहते हैं, जिसमें आपका फेशियोला आ जाता है, ब्लड फ्लूक आ जाता है, इसमें सिंगल ओपनिंग होती है, इसको कहते हैं incomplete digestive system. And outside body that serve as the both mouth and anus. Anus भी होता है, बहुत इकट्ठा होता है, जो एक ही मुंह से काम कर रहा है तो उसको इनकम्प्लीट कहेंगे। अगर एक एंड पे माउथ है, एक एंड पे एनस है, इसको हम कहते हैं कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम, जो हायर में होता है। इसी तरह से सर्कुलेटरी सिस्टम है, सर्कुलेशन होता है ब्लड और बॉडी का जो फ्लूइड है वो सर्कुलेट करना।
अगर आपका ऑर्गेनिज्म का ब्लड वेसल्स में फ्लो करता है उसको क्लोज कहते हैं, अगर ओपन करता है उसको ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम कहते हैं, जैसे कॉकरोच में होता है। आर्टरी वेन एंड कैपिलरी जैसे बर्ड्स में, ह्यूमन में, इसको कहते हैं क्लोज। उसके बाद नेक्स्ट ट्रेंड होता है सिमेट्री। अरेंजमेंट क्या है बॉडी की, जैसे स्पंजेस हैं, इसको हम बेसिकली एसिमेट्रिकल बोलते हैं। सो, जिसको हम अगर ऑर्गेनिज्म को सेंटर एक्सिस से डिवाइड कर लें दो हाफ में, इसको रेडियल सिमेट्री कहेंगे। जैसे सीलेंट्रेट है, टीनोफोरा है, इकानोडर्मेटा है, उसका अगर कट मारेंगे तो फोर्थ सेक्शन से पूरी सिमेट्री आ जाती है। एनिमल लाइक एनालिडा आर्थ्रोपोडा जो है वो जो लेंथ में होते हैं उसकी बायलेटरल सिमेट्री होती है। जैसे ये है एनिमल है, इसको आधा इधरों काट सकते हैं, आधा इस साइड से। अगर हम स्टार फिश की बात करें तो उसको हम किसी भी एंग से काटें तो फोर्थ पार्ट जो है उसका पूरी हमें इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर देता है। अगर लॉन्गिट्यूडनल है उसको बाईलेटरल कहेंगे। उसके बाद आती है germ layer. Germ layer basic आपको पता ही है, ह्यूमन रिप्रोडक्शन में भी आपने पढ़ा है आज। उसमें एक्टोडर्म, मीसोडर्म, एंडोडर्म, जिसमें सिर्फ दो लेयर होती हैं, एक्टोडर्म, एंडोडर्म, उसको कहते हैं डिप्लोब्लास्टिक, जैसे सीलेंट्रेट्स हैं। उसके बाद एक और एक डिफरेंशिएटर लेयर इसमें होती है, इसको मीजोग्ला कहते हैं। बाद में जो है इन दोनों में एक मीसोडर्म आ जाती है, मीसोडर्म हायर एनिमल में होती है, उसको कहते हैं ट्रिप्लोब्लास्टिक, जैसे प्लेटी हेलमेंथिस से chordates. यहाँ पे आगे बात आती है सिलोम। सिलोम होती है body cavity. It is the space between body wall and gut. एक तो आपकी बॉडी की वॉल होती है, एक होती है एलिमेंट्री कनाल की। जब आपकी इंटेस्टाइन की वॉल आ गई, साथ में आपकी बॉडी की, उसमें जो स्पेस होता है इसको सिलोम बोलते हैं। जिनमें सिलोम होता है इसको सिलोमेटा कहते हैं, जिसमें नहीं होता ए सिलोमेटा। कईयों में मीजोडर्म की लाइनिंग नहीं होती, इसको सीडो सिलोमेट कहते हैं। उसके बाद आती है सेगमेंटेशन। जहाँ आप देख सकते हो ये सिलोम है, ये गट है, ये बॉडी वॉल है, ये पूरी तरह से पार्टीशन नहीं हुई, मीजोडर्म अपीयर नहीं हुई, ये आपकी मीजोडर्म है, इसलिए इसको कहेंगे सीडोसिलोम। उसके बाद सिलोम के ऊपर भी मैंने एक वीडियो डाली है, वो देख सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। सेगमेंटेशन, कईयों में बॉडी रिपीटेड सेगमेंट डिवाइड होती है और अंदर भी, इसको मेटामेरिज्म कहते हैं। जैसे अर्थवॉर्म है उसके अंदर डिवीजन है, ह्यूमन के वर्टिब्रा डिवाइडेड है, बॉडी हेड से थोरैक्स के एरिया डिवाइडेड है। नोटोकोड एक हार्ड स्ट्रक्चर होता है जो आपका एम्ब्रियो में डेवलप होता है। इसके बाद वर्टिब्रल कॉलम बढ़ता है, रीढ़ की हड्डी, ये chordates का फीचर है। उसके बाद है classification of animal. So animal को क्लासीफाई इस तरीके से करेंगे, इस चार्ट को ध्यान से देखिए, पूरा आपको क्लियर हो जाएगा। सो, जैसे यहाँ से अगर देखें लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन से सेलुलर से टिश्यू ऑर्गन सिस्टम, सेलुलर का सिर्फ पोरीफेरा का होता है, इसमें ये सिस्टम एब्सेंट होंगे। टिश्यू ऑर्गन से सिमेट्री रेडियल से बायलेटरल, अगर रेडियल सिमेट्री है तो उसमें सीलेंट्रेटा आएंगे, टीनोफोरा, इनमें भी सिलोम नहीं होता। बायलेटरल सिमेट्री में जिसमें सिलोम नहीं होता है एसिलोमेटा, जिसमें फॉल्स होता है सीडोसिलोमेटा, एस्केलमेंथिस फ्लैटवॉर्म आते हैं, सॉरी राउंडवॉर्म में सीडो होता है, सीलोम एब्सेंट होता है फ्लैटवॉर्म में। ट्रू सिलोम जो होता है Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata, Hemichordata, Chordata. बहुत ही इंपॉर्टेंट ये आपका डायग्राम है, इसको ध्यान में रख लेना है।
सिलोम से नेट लेवल का भी क्वेश्चन राइज होता है, ये आपको मैं बता दूँ, तो इसको ध्यान से देखना है। पॉरीफेरा जो सबसे पहले हम बात करते हैं, पॉरीफेरा में ऑर्गेनिज्म आते हैं जिसकी बॉडी पे पोर होते हैं, पोर बीरिंग। इसमें स्पंजीज आते हैं, इनकी बॉडी में पोर होते हैं, सिंगल ओपनिंग होती है जिसको हम कहते हैं ऑस्कुलम, और इसके अंदर एक कैविटी होती है इसको स्पोरोंजोसील कहते हैं। और एक ही ओपनिंग है ऑस्कुलम, वहाँ से पानी आएगा इनकरंट कनाल से, फिर बाहर उसी से निकलेगा, यानी में इनकम्प्लीट गैस्ट्रिक सिस्टम है। रिमूवल के लिए क्वाइनोसाइट होते हैं, कॉलर साइट, जो रिपेल करते हैं with the help of flagella. तो इस तरह के सेल होते हैं जिसमें सिंगल फ्लैजिला होता है, कॉलर सेल, ये रिपेल करते हैं। इसमें एक मीजोगिला लेयर होती है, पिनाकोडर्म होती है, एक होता है क्वाइनोडर्म। क्वाइनोडर्म अंदर वाली लेयर होती है, पिनाकोडर्म बाहर वाली। इस मीन इनके सेंटर में मीजोगिला होती है, इसमें कई तरह के सेल होते हैं जिसमें वो थीसोसाइट, मैक्रोसाइट, स्क्लेरोसाइट्स होते हैं। हर्मेफ्रोडाइट है, सेक्स जो है इनमें सेपरेट नहीं होते, इकट्ठे होते हैं। एग फीमेल पार्ट है, स्पर्म मेल पार्ट है। इसमें फर्टिलाइजेशन इंटरनल होती है, इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होती है, और इसका लार्वा होता है एफाइरा। ये आपकी नॉलेज के लिए बता दूँ। हर एक फाइलम का एक पर्टिकुलर लार्वा है। इसकी एग्जांपल है साइकोन और स्पॉन्जिलिया और आपका यूस्पोंजिया, बाथ स्पॉन्जी। उसके बाद फाइलम सिलेंट्रेटा क्निडेरिया इसको कहते हैं, क्योंकि इसमें एक स्ट्रक्चर डेवलप है। इनमें एक फर्स्ट टाइम आपको मिलेगा दो फॉर्म है, polyp and medusa. Free living होते हैं, रेडियल सिमेट्री होती है इनमें, और इनमें पर्टिकुलर एक मॉथ लाइक स्ट्रक्चर जिसको हम हाइपोस्टोम कहते हैं, और कोरल रीफ बनाते हैं। जो बेड जो सी का है, मैक्सिमम डाइवर्सिटी है, उसके अंदर फिशेस भी रहती हैं, अदर एनिमल। तो इसमें दो तरह की फॉर्म होती हैं, पॉलिप एंड मेडूसा। जो मेडूसा होता है वो रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर है, इससे गोनाड बनते हैं, और जो पॉलिप है वो आपका नॉर्मल फिजिकल वर्क करता है। तो इसमें एक चीज़ आती है metagenesis, that is delay of the reproductive cycle. तो कईयों में सिर्फ पॉलिप होता है, कईयों में पॉलिप मेडूसा दोनों होते हैं। पॉलिप से ही मेडूसा बनता है, मेडूसा से ही पॉलिप बनता है। तो इसके पर्टिकुलर नेम्स हैं Phacelia, Proteus man of war, Amicia, sea anemone, Pentula sea fan, ये आप पढ़ सकते हो। उसके बाद आपको एक बता दूं, इसमें जो स्टिंगिंग सेल होते हैं, निमेटोब्लास्ट होते हैं, इसमें nerve cell first of all आते हैं और जो सेंस करते हैं स्टिमुलस को। उसके बाद आते हैं टीनोफोरा। स्टूडेंट्स, टीनोफोरा को हम comb jelly, sea walnut, sea अखरोट भी कहते हैं। इनमें बायोल्यूमिनेसेंस होती है और ये थोड़े से एडवांस हैं सिलेंट्रेटा से। और ये बेल्क डिमार, इनमें क्या होता है, सेक्सेस सेपरेट नहीं है और रिप्रोडक्शन इसकी सेक्सुअल फॉर्म से होती है, फर्टिलाइजेशन इसकी एक्सटर्नल है। एग्जाम्पल है इसकी टीनो प्लेना।
ये एक्सक्लूसिवली मराइन होते हैं, डिप्लोब्लास्टिक हैं ये भी। उसके बाद आते हैं प्लेटी हेलमेंथिस फ्लैटबोम, इनका आपको पता चल गया तीन इसकी लेयर हैं। ट्रिप्लोब्लास्टिक सिलोम, ए सिलोमेटा नहीं होता सिलोम, सिंगल ओपनिंग है, इनकम्प्लीट गैस्ट्रिक सिस्टम है और ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम है। इसमें प्लान एरिया आता है जिसकी सबसे ज़्यादा पावर है रीजनरेशन की। टेनिया टेपवॉर्म जो आपकी इंटेस्टाइन, स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है, ये पॉर्क खाने से आता है, सूअर के अंदर होता है। फैशियोला शीप बेड़ के अंदर होता है। लीवर फ्लूक ये लीवर को खाता है। ये दो डायग्राम है, इनमें मेल एंड फीमेल अलग अलग होते हैं। और उसके बाद इनमें काफ़ी तरह की लार्वल डिमार्केशन होती है, जो आपका फेशियोला उसके लार्वे बता दूं आपका मिस आर सी एम से याद कर सकते हो। मेटासर्केरिया, स्पोरोसिस्ट, रेडिया, सर्केरिया, मेटासर्केरिया, ये आप यहाँ से याद कर सकते हो। और इसमें काफ़ी लार्वे होते हैं। और उसके बाद आते हैं एस्कलमेंथिस राउंड बॉम होते हैं, गोल कीड़े होते हैं। इसमें सीडोसलोम होगा, बाइलेटरल सिमेट्री होगी, मस्कुलर फेरिंग्स है इसमें, डाइओशियस है, सेक्सिस मेल अलग है, फीमेल अलग है, फीमेल बड़ी होती है, मेल छोटी। सो बाकी आप देख सकते हो इसमें एस्कैरिस आता है जो आपके इंटेस्टाइन के अंदर रहता है। एस्कैरिस काफ़ी होते हैं, जो टेप वोम है सिर्फ एक ही ऑक्यूपाई कर सकता है क्योंकि ये काफ़ी लंबा होता है। और एस्कैरिस जो है आपकी सारी बॉडी में सर्कुलेट करता है। राउंड बॉम है, बुचीरिया बैंक्रॉफ्टी फ्लेरिया है, एलिफेंटियासिस करता है। इनसाइक्लोस्टोमा जो हुक बॉम है, ये इनके जो एम्ब्रियोनेटेड एग्स होते हैं आपकी नॉलेज के लिए बता दूं। और इनके जो एक ही होस्ट होता है, ये मोनोजीनिया में आते हैं। बाकी इसमें एक पर्टिकुलर फीचर है यूटेली, ये राउंड बॉम का फीचर है। इसमें नंबर ऑफ सेल हमेशा जो है जितने एम्ब्रियो में रहेंगे उतने ही सेल जब लार्वा में रहते हैं उतने ही रहते हैं। सी एलिगेंस इसमें आता है जो डेवलपमेंट बायोलॉजी में काफ़ी इंपॉर्टेंट है, नेट से इससे पूछा जाता है। उसके बाद आते हैं फाइलम एनालिडा। एनालिडा एनुलस से टर्म बनी है, एनालिडा एनुलस से आता है, जिनमें रिंग लाइक स्ट्रक्चर है, ये आप देख सकते हो, लीच है, ये आपका नेरिस है। तो इसके तीन क्लासेस होती हैं, आप नोट कर सकते हो, पॉलीचीटा, ओलिगोचीटा, हिरोडीनिया हिरोडीनिया। ये आपके आते हैं पॉलीचीटा में, ओलिगोचीटा में आपका आता है वो अर्थबोम। अर्थबोम जो है उनकी बॉडी में इसके पर्टिकुलर फीचर है मेटामेरिज्म, बॉडी डिवाइडेड होती है, एनुलस रिंग लाइक स्ट्रक्चर है, इसलिए इसके फाइलम का नाम है नेरिज आता है, पैरापोडिया इसके जो पार्ट्स हैं जो मूव करते हैं, अपेंडेजेस हैं, नेफ्रीडिया इसमें होते हैं, किडनी जो स्ट्रक्चर है, और इसमें भी प्रोटोनेफ्रीडिया होते हैं, और जो फ्लैट फॉर्म है इसमें फ्लेम सेल होते हैं जो काम करते हैं आपका एक्सक्रीशन का। और एनालिडा में क्लोरागोगन सेल है, ये आपको बता दूँ, क्लोरागोगन, जो क्लोरागोगन सेल जो है मैंने एमसीक्यू में बताया, ये लीवर का काम करते हैं। उसके बाद इसकी एग्जांपल पढ़ सकते हो, अर्थबोम है, ब्लड सकिंग जो लीच है, इसमें मेल फीमेल इकट्ठे होते हैं, हर्मेफ्रोडाइट होते हैं, और मेल करेक्टर पहले आते हैं प्रोटेंड्री, अगर फीमेल के में आ जाए तो प्रोटोगाइनी कहते हैं उसको। उसके बाद फ्रेंड्स आता है आपका अर्थबोम। अर्थो का मीन, पोडा का, सॉरी अर्थ्रोपोडा आता है फाइलम। इसमें आर्थ्रोपोडा का मीनिंग होता है जॉइंटेड फीट। इसमें सबसे बड़ा फाइलम है जो नॉन कोडेटा का, इसमें सबसे बड़ी क्लास है इंसेक्टा, इसमें कीड़े आते हैं। इनकी बॉडी तीन पार्ट में डिवाइडेड है, हेड, थोरेक्स, एब्डोमेन। तीन टांगों के जोड़े होते हैं, यानी सिक्स लेग होती हैं इसकी, जॉइंटेड फीट होते हैं, और रेस्पिरेटरी ऑर्गन ट्रैकिया गिल्स होते हैं, बुक लंग भी, गिल भी होते हैं, बुक लंग भी होते हैं। बुक लंग जो है आपके स्कॉर्पियन में होंगे। उसके बाद सर्कुलेटरी सिस्टम ओपन है, मालफीजियन ट्यूब्यूल एक्सक्रीशन का काम करते हैं इसमें, और इसमें मेटामॉर्फोसिस होती है, लार्वे बनते हैं, मेटामॉर्फोसिस इनकी इनकम्प्लीट भी होती है, कंप्लीट भी होती है। और कॉकरोच, इसका आपको मैंने एक वीडियो में बताया है, मेल फीमेल कॉकरोच। तो इसके माउथ पार्ट अलग तरह के डेवलप होते हैं, parching sucking type, spawning type, वो भी आपको पता है। और ये काफ़ी बीमारियों के वेक्टर हैं, कई बीमारियाँ लेके चलते हैं, जैसे एनोफ्लीज है जो मलेरिया करता है, क्यूलेक्स एडीज ये डेंगू फीवर करते हैं, और आस में एलिफेंटियासिस करते हैं। इकट्ठे भी रहते हैं, फॉसिल भी है लिमुलस। तो इसमें आपको इकोनॉमिकली इंपॉर्टेंट भी मिल जाएंगे, जैसे एपिस हनी भी एपीकल्चर में, बॉम्बैक्स मोरी सेरीकल्चर सिल्क बनाने में, लैकीफोलिका का लैक कल्चर में, ये आपको मैंने वीडियो में बताया है एपीकल्चर कैसे आता है। और यहाँ इसकी एग्जांपल देख सकते हो, ये ग्रास ऊपर है, अर्थबोडा, ये बटरफ्लाई है, ये स्कॉर्पियन है, ये आपका प्रॉन है, ये क्रस्टेशिया में आते हैं, ये भी एक क्लास है क्रस्टेशिया जो आपकी आर्थ्रोपोडा की है। तो थोड़ा जितना मैंने मैक्सिमम ऐड कर सकता था वो कोशिश की ऐड करने की, और वीडियो थोड़ा लेंथी ना हो जाए इसलिए थोड़ा फास्ट बोल रहा हूँ, तो काइंडली इसमें आप कोऑपरेट करिए। अभी और भी इसमें फाइल में रहते हैं। नेक्स्ट इसमें आता है मलस्का। मलस्का के जो ऑर्गेनिज्म होते हैं इनकी बॉडी शेल में होती है। इसके दो पार्ट होते हैं, हेड एंड फुट। इसमें विसरल ऑर्गन होते हैं, टॉर्शन एंड डीटॉर्शन भी इसका एक फिनोमिना है, ये बीएससी लेवल का टॉपिक है। और ये फ्रेश वाटर मरीन भी होते हैं, और इसमें ऑस्पेरिडियम स्ट्रक्चर होता है, जो वाटर करंट को चेक कर लेता है, प्योरिटी ऑफ वाटर। इसमें रेडुला होता है, ग्रेस्पिंग टंग होती है जिसके ऊपर काफ़ी टीथ होते हैं, about more than two thousand teeth होते हैं इसके। और इसमें सारे ऑर्गन प्रेजेंट होते हैं, रेस्पिरेटरी एक्सक्रीटरी फंक्शन आते हैं इसमें, गिल्स प्रेजेंट होते हैं, लंग्स भी होते हैं। ये पानी में भी सांस ले सकता है और ऊपर भी हवा में भी सांस ले सकता है। और ये डायोशियस होते हैं, ओविपेरस हैं, एग ले करेंगे, पाइला, ये अदर एग्जाम्पल पढ़ सकते हैं, लोलीगो ऑक्टोपस आता है। उसके बाद आए काइनोडर्मेटा। काइनस का मीनिंग होता है कलकेरियस रिंग, इसके हार्ड बॉडी होती है और इसमें वाटर वास्कुलर सिस्टम बहुत इंपॉर्टेंट थिंग है। इसके ट्यूब फीट जो है ऑर्गन होते हैं जो लोकोमोशन करते हैं। वाटर वास्कुलर सिस्टम इसका हार्ट का भी काम करता है, किडनी का भी काम करता है और अदर मटेरियल भी सर्कुलेट कराता है। और इसमें आपका स्टारफिश आता है, सी अर्चिन, सी कुकुम्बर और फिर आइडिया। इसके लार्वे होते हैं, अलग अलग तरह के लार्वे होते हैं। इसको इसको कहते हैं काइनोडर्मेटा लार्वे। इसमें plania, biplania, biplanaria larva, Ophiuroidea, Ophiothrix larvae, Quinoidea larva, अलग अलग लार्वे आते हैं इसके। उसके ऊपर कभी बाद में वीडियो करेंगे। डाइजेस्टिव सिस्टम कंप्लीट है, माउथ है, इसका ventral oral and adoral area होता है इनका। सो, ये है आपका फाइलम इकाइनोडर्मेटा। उसके बाद आता है हेमिकोडेटा, जिसमें पार्शली कोडेट है, पार्शली नॉन कोडेट है। ये वॉर्म लाइक मरीन है। इसमें आपका ब्लेनोग्लोसस आता है, प्रोबोसिस, कॉलर, ट्रंक। इनमें जो नोटोकोड है वो डेवलप रहती है पूरी लाइफ तक। गिल्स के थ्रू रेस्पिरेशन करता है। एक्सक्रीटरी ऑर्गन इसके प्रोबोसिस ग्लैंड है। सेक्स इसके सेपरेट है, फर्टिलाइजेशन बाहर होती है पानी के। डेवलपमेंट इनकी इनडायरेक्ट होती है। इसका जो लार्वा है याद कर लीजिए, टोरनेरिया लार्वा है, टोरनेरिया लार्वा इसका है। सो, जो शूट गया आप कमेंट करके पूछ सकते हो। उसके बाद आते हैं chordates के फाइलम। इसको थोड़ा हम रुक के करते हैं। इतना देखने के लिए thanks, थोड़ा वेट करिए। chordates के फाइलम है, कोडेटा का फीचर है notochord, dorsal notochord, dorsal hollow nerve cord, pharyngeal pair gill slits. ये तीनों जो स्ट्रक्चर हैं ये chordates को डिफाइन करते हैं। अगर उनकी लाइफ हिस्ट्री में ये कभी भी पेयर होते हैं उसको कोडेटा कहते हैं। और सिमेट्री बाइलेटरल है, ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं सभी, सीलोम प्रेजेंट होता है सभी में, ऑर्गन सिस्टम ऑफ ऑर्गेनाइजेशंस होती है और एक टेल होती है, post anal tail, circulatory system close है। तो ये हमारा एक कोडेट का बॉडी प्लान है। एम्ब्रियो लार्वा है, ये नोटो नर्व कोड है, डोर्सल नोटोकोड इसके नीचे होती है, फ्रिंजियल गिल स्लिट्स। नोटोकोड बाद में वर्टिब्रल कॉलम बना देगी, sorry nerve cord spinal cord बनाएगी, नोटोकोड वर्टिकल कॉलम बनाएगी, गिल स्लिट्स जो है रेस्पिरेटरी स्ट्रक्चर देंगे। तो ये difference chordate and non chordate का मैंने वीडियो डाला है, डिस्क्रिप्शन में आप देख सकते हो।
तो ये मैंने करवाए हैं पहले। उसके बाद यूरोकोडेटा और ट्यूनिकेटा, सेफेलोकोडेटा एंड वर्टिब्रेटा, ये इसके तीन जो हैं सब फाइलम है। कोडेट फाइलम के तीन सब फाइलम है। सो जो प्रोटोकोडेट्स हैं, यूरोकोडेट्स एंड सिफेलोकोडेटा, उनको प्रोटोकोडेट कहते हैं क्योंकि ये प्रिमिटिव टाइप के हैं। यूरोकोडेटा, असीडिया, सेल्फा, ब्रांकिस्टोमेटास जो है ये आता है आपका सिफेलोकोडेटा में। यूरोकोडेटा में हार्डमीनिया आता है। और नोटोकोड जो है it is replace by cartilaginous vertebral column. और फिश की बात कर रहा है वर्टिब्रेटा में, इसमें जो नोटोकोड से वर्टिब्रल कॉलम बन जाएगा। फिश का जो हार्ट है टू चैम्बर होता है, वेंट्रल हार्ट होता है, तो थ्री और फोर चैम्बर किडनी एक्सक्रीशन और ऑस्मो रेगुलेशन का काम करता है। जो एसीडिया है प्रिमिटिव कोडेट। बाकी chordates की यहाँ डिवीजन बताई हुई है। एग्नेथा जिसमें यॉज नहीं होते, जबड़े जिनमें जबड़े होते हैं वो ग्नेथोस्टोमेटा है। एग्नेथा में साइक्लोस्टोमा होता है, सी लैम्प्रे। ग्नेथोस्टोमा जो है फ्रेंड्स उसमें आपका आएगा पाइसिस फिशेस, टेट्रापोडा जो फिन की हैं वो पाइसिस होती हैं, chondrichthyes, osteichthyes, bony fish and cartilage fish जिसके चार लिम्ब होते हैं उसको एम्फीबिया, रेप्टाइला, एव, मैमल आते हैं। तो साइक्लोस्टोमा की हम बात करते हैं, ये हम बात कर रहे हैं एग्नेथा की जिसमें ग्नेथा नहीं है, तो इसके गिल्स होते हैं, सिक्स ओ फाइव गिल स्लिट्स होते हैं, सर्कुलेटरी सिस्टम है इनका, सकिंग सक्टोरियल कप होता है। इसमें पैट्रीमाइजोन एम्पली आती है जो फिश को खाती है, हैग फिश, जिसके प्रिमिटिव टाइप ऑफ दिए हुए हैं। उसके बाद फिशेज आती हैं, फिशेज जो हैं कॉन्ड्रिक्थाइसिस जो है क्लास, ये आपकी जो फिशेज हैं स्ट्रीमलाइन बॉडी होगी इसकी, नोटोकोड प्रोमिनेंट है, ऑपरकुलम होगा। ये बोनी फिश की बात कर रहे हैं, इसमें काफ़ी एग्जाम्पल दी हुई हैं। इलेक्ट्रिक फिश भी है, torpedo, poison, trygon, poikilothermic, cold blooded animal होते हैं ये। और ये जो एनिमल्स होते हैं इनका टेम्परेचर चेंज होता रहता है। स्कोलिडोन, पिस्टिस, ट्राइगन आती है। ऑस्टिकथाइसिस जो है फ्रेंड्स ये आपकी आगे बोनी फिश जो पहले हम कर रहे थे कार्टिलेज फिश। कार्टिलेज फिश में ओपरकुलम होगा और इनमें ओपरकुलम इतना डेवलप नहीं होगा। सूरज मिसकंसेप्शन होगी, ओपरकुलम नहीं होगा इसमें। जो कार्टिलेज फिश होती हैं वो बड़ी फिश होती हैं और वो नीचे पानी में रहती हैं डीप मरीन में। जो सरफेस के ऊपर रहती हैं वो ऑस्टिकटाइसिस बोनी फिश होती हैं। एयर ब्लैडर होता है जो उसको स्विमिंग करवाता है। सेक्स इनके सेपरेट होते हैं और इनमें सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म ज़्यादा होती है, यानी मेल फीमेल हम आइडेंटिफाई कर लेते हैं विद द क्लैस्पर। और आपकी यहाँ जो है बोनी फिश में थोड़ी डिमार्केशन कम होती है। Example flying fish Exocoetus, sea horse hippocampus, बाकी पढ़ सकते हो। ये सी हॉर्स है, इसमें मेल प्रेग्नेंट माना जाता है क्योंकि मेल लार्वे बाहर निकालता है, एक्चुअली में प्रेग्नेंट नहीं होता। जी आपकी जो है फिश है कैटला, कटला भी कहते हैं, काफ़ी मार्केट फिश है ये।
अम्फीबिया जो है ये पानी में भी रहते हैं और लैंड पे भी। दो तरह का लाइफस्टाइल है, बॉडी हेड ट्रंक डिवाइडेड है इसका। क्लोइका होता है जो ओपनिंग दोनों के लिए होती है, यूरिन के लिए भी और रिप्रोडक्टिव पार्ट के लिए भी। इसके गिल्स भी होते हैं, लंग्स भी और स्किन से भी रेस्पिरेशन करता है। कुटेनियस, बकोफ्रेंजियल, पल्मोनरी सर्कुलेशन। और इसमें टोड आता है, राना आता है, tree frog, hyla, salamander, limbless amphibian, ये एग्जाम्पल देख सकते हो। और इसमें जो एक्सटर्नल एयर नहीं होता, टेम्पनेम होता है, एयर का जो ड्रम होता है। बाकी इसकी सिंगल एयर ऑसिकल्स होती है और इसका बको एरिया ज़्यादा डेवलप होता है। ये रेप्टाइल्स हैं, गिरगिट, कैमलियन, क्रोकोडाइल, कोलियन, नाजा। क्रोकोडाइल के चार चैम्बर होते हैं हार्ट के, बाकियों के थ्री पॉइंट हाफ होते हैं। और एम्फीबियन के थ्री चैम्बर होते हैं हार्ट के, उसमें साइनस वेनोसस, ट्रंकस आर्टियोसस ज़्यादा डेवलप होता है। और रेप्टाइल जो होते हैं ये क्रीपिंग मैमल होते हैं, क्रीप करते हैं ज़मीन के साथ, ये भी कोल्ड ब्लडेड है, एम्फीबियन भी कोल्ड ब्लडेड है। और इसकी बॉडी पे स्केल होते हैं, इसमें टर्टल आता है, टोर्टोइज आता है, लिजार्ड आता है, क्रोकोडाइल आता है, एलिगेटर। तो इसमें जो है कोलुमेला ऑरिस बनी होती है, ईयर की ऑसिकल्स होती है, चार चैम्बर जो है आपको मैंने क्रोकोडाइल में बता दिए हैं। बाकी एप्स हैं, एप्स जो हैं ये बारम ब्लड एनिमल होते हैं। इनके भी चार लिम्ब होते हैं, जो फोर लिम्ब होते हैं वो विंग्स में डेवलप होते हैं। इनमें एयर कैविटी होती है, एयर सैक बने होते हैं लंग्स में। ड्यूरिंग रेस्पिरेशन एंड इंस्पिरेशन इनमें फ्रेश एयर जाती है लंग्स में। होमोथर्मिक टेम्परेचर कंट्रोल कर सकते हैं। एग ले करते हैं जो ओविपेरस हैं। और साथ में यहाँ कई तरह के बर्ड्स बताए हुए हैं, देख सकते हो। इनमें एज काफ़ी होती है, लाइफ स्पैन, और इनमें काफ़ी तरह का रिप्रोडक्टिव पैटर्न होता है। मैमल्स जिनमें मेमोरी ग्लैंड होती है उसको मैमल कहते हैं। इसमें polar ice cap, desert, mountain कई जगह पे ये रहते हैं। मेमोरी ग्लैंड्स होती हैं, बारम ब्लड होते हैं, वॉकिंग भी करते हैं, रनिंग भी करते हैं, क्लाइंबिंग भी, बरोइंग भी, स्विमिंग भी। ये कई तरह के कंगारू जो हैं ये मैमल है, हुपिंग करता है। ये आपका ऑर्निथोरिंकस है, ये आपका एगलिंग मैमल है, बैट जो फ्लाई करता है। बाकी इसकी बॉडी पे हेयर होते हैं, इनको इंसुलेशन प्रोवाइड करते हैं। पिन्ने एक्सटर्नल एयर ज़्यादा डेवलप होता है। मेल फीमेल अलग अलग होते हैं। मेल का जो गुनाड है बाहर डेवलप होते हैं, बाहर लगे होते हैं। फीमेल की ओवरी अंदर होती है। फर्टिलाइजेशन इंटरनल होती है, बच्चे को जन्म देते हैं, इसलिए इसको बेबी पेरस भी कहते हैं। और इनमें लार्वे नहीं बनते। एग्जाम्पल एक्सटींस जो थोड़े प्रिमिटिव हैं, जैसे रिंकोरिकस है, वो ओविपेरस है, बीबी पेरस कंगारू वगैरह ये आगे यहाँ देख सकते हो आप। और ओ बेबी पेरस बेल है, वो भी एक मैमल है।
बाकी यहाँ पे डिमार्केटिंग फीचर दिए हुए हैं सभी फाइलम के, यहाँ से आप जल्दी से याद कर लीजिए इनको। Porifera, Coelenterata, Ctenophora, Platy, Aschelminthes, Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata, Hemichordata, Chordata. Cellular structure, organisation, symmetry क्या है, सिलोम है या नहीं है, सेगमेंटेशन है या नहीं है, डाइजेस्टिव सिस्टम कंप्लीट, इनकम्प्लीट या absent, circulatory system absent, present present, और रेस्पिरेटरी ऑर्गन है या नहीं है। डिस्टिंग्विश फीचर जो है ये पर्टिकुलर किसी एनिमल ग्रुप के अपने अपने होते हैं। सो फ्रेंड्स, ये था with respect to the animal kingdom NCERT का टॉपिक। कैसा वीडियो लगा काइंडली कमेंट कर दीजिएगा, और कोई भी इसमें जो कमी पेशी रह गई है उसके लिए सॉरी, काइंडली कमेंट करिए। और मॉक टेस्ट आज आपका आएगा एक पी एम पे, उसके साथ जुड़े रहिए चैनल के साथ। ऐसे प्रीमियर में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लीजिए, तभी हम बढ़िया प्रेपरेशन कर पाएंगे। Thank you very much, stay tuned with my channel.